इस वीडियो में जिस ड्रग का रिव्यू करने वाले हैं उसका नाम है प्रेडेक्सा या डेबिगो के नाम से मार्केट में आने वाली ड्रग है। इसके अंदर एक्टिव प्रोडक्ट होता है डेबिगेट्रन, ठीक है, और ये इस्तेमाल होती है अक्सर खून की बीमारियों में। जिन लोगों को खून का मसला होता है, ब्लड क्लॉट्स बन रहे होते हैं, वो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। 75 मिलीग्राम, 110 मिलीग्राम और 150 मिलीग्राम में मार्केट में अवेलेबल है। डेबिगेट्रान जो है ये स्ट्रोक को प्रिवेंट करती है या हार्मफुल ब्लड क्लॉट्स, जब खून जम जाता है जिसको ब्लड क्लॉट कहते हैं, और वो फिर जो क्लॉट होता है हमारे जिस्म में फैल रहा होता है, या तो ब्रेन में जाके कहीं पे स्ट्रोक करवा देगा, आपके लंग्स में आके कहीं पे वहीं पे एम्बोलस या थ्रोम्बस बना देगा, पल्मोनरी एम्बोलिज्म कहते हैं, या पैरों में जाके डीप वेन थ्रोम्बोसिस कर सकता है, हार्ट में कोरोनरी ब्लड वेसल में जाके हार्ट अटैक करवा सकता है। ये बड़ा खतरनाक होता है ब्लड क्लॉट। तो इस ब्लड क्लॉट को हमने प्रिवेंट करना होता है और डेबिगेट्रान वो मेडिसिन है जो इस ब्लड क्लॉट को रोकती है, इसको बनने से रोकती है डेबिगेट्रान, ठीक है। अभी किसी ने हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी करवानी है, उसमें भी ये जो है ब्लड क्लॉट बन रहे होते हैं, तो डेबिगेट्रान का इस्तेमाल होता है। मुख्तलिफ तरह की सर्जरी वगैरह है जिसमें डॉक्टर खुद देखता है कि आया आपको डेबिगेट्रान देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए, मुख्तलिफ तरह की पॉइंट्स को देखा जाता है। बाकी इसका वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे खाने के साथ खाएं, खाने के पहले खा लें, खाने के बाद खा लें, कोई इस तरह प्रॉब्लम नहीं है। बच्चों में ये होता है कि एक डोज मॉर्निंग में दे सकते हैं और एक डोज आप इवनिंग में दे सकते हैं, ठीक है। और जिस तरह से डॉक्टर ने आपको कहा है बिल्कुल उस तरीके के मुताबिक आप ये लेंगे। और ख़ास करके जब आपने डेबिगेट्रान लियो तो कोई एंटासिड वगैरह ना लें, कोई जो पेट की तेजाबियत कम करने वाली मेडिसिन होती है वो आपने नहीं लेनी होती, ठीक है। अच्छा, इस मेडिसिन को लेने से पहले किडनी का फंक्शनल टेस्ट करवा लें कि किडनी आपके बिल्कुल ठीक काम करते हो। दूसरी बात यह कि जब आपको लगे कि अब आप बिल्कुल ठीक हो गए हैं तो डेबिगेट्रान या इस तरह की कोई भी मेडिसिन आपने खुद से छोड़नी नहीं होती, वरना उसका उल्टा असर हो जाता है और ब्लड क्लॉट करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। अच्छा, एक दूसरी बात, अगर आप डेबिगेट्रान ले रहे हो और अचानक से आपको ब्लीडिंग शुरू हो जाए, खून बहना शुरू हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में फौरी तौर पर आपने डेबिगेट्रान को स्टॉप करवा देना है। तो अगर आपको इस तरह की ब्लीडिंग हो गई है, पहले तो डॉक्टर को बताइए, फिर डेबिगेट्रान की जगह वो कोई आपको दूसरी मेडिसिन देगा ताकि क्लॉट्स वगैरह ना बने। इसके अलावा अगर आपको एपिड्यूरल हीमाटोमा बन गया है, कहीं स्पाइनल कॉर्ड की तरफ हीमाटोमा बन गया है, ऐसी कंडीशन में फौरी तौर पर डॉक्टर को बताइए। कोई अगर आपका सर्जिकल प्रोसीजर होना है तो वो हो जाएगा, वरना बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स में आप फंस सकते हैं। इस बात का खास ख्याल रखें। बाकी कुछ एडवर्स इफेक्ट या Side Effects हैं, जैसे कि पेट पे किसको थोड़ा बहुत असर पड़ता है, कभी कभी ब्लीडिंग हो जाती है, इसके साथ साथ माइनर ब्लीडिंग, मेजर ब्लीडिंग दोनों प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो इन बातों का आप ख्याल रखिए। बाकी अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। साथ ही गुजारिश करेंगे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।